इस वीडियो में आपको हम बताने वाले IndusInd Bank की तरफ से एक नया एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है, indie app. इसके माध्यम से आप zero balance account open कर सकते हैं। IndusInd Bank की तरफ से भी आप zero balance account open कर सकते हैं, लेकिन ये एक नया फीचर इसमें ऐड किया गया है, नया फीचर इसमें लॉन्च किया गया। indie app के माध्यम से आसानी से zero balance account open कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के साथ साथ आप मोबाइल बैंकिंग को भी एक्टिवेट कर सकते हैं। मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करने के साथ ही आप एटीएम कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं, एटीएम कार्ड को जनरेट कर सकते हैं। उसके द्वारा आप फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम जैसे एप्लीकेशन को आसानी से एक्टिवेट कर सकते हैं। ना इसमें आपको वीडियो KYC करना होगा, ना आपको ब्रांच विजिट करना होगा। बिना ब्रांच विजिट किए, बिना वीडियो KYC कंप्लीट किए इस अकाउंट को ओपन करके मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करने के तुरंत ही बाद किसी को पैसा ट्रांसफर करने का भी काम कर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और IndusInd Bank की तरफ से जो एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है उस एप्लीकेशन के माध्यम से zero balance account open करके आपको हम दिखाते हैं। तो अकाउंट ओपन करने के लिए आपको इस लिंक पर आना होगा। इसका लिंक हम वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, उस लिंक पर क्लिक करके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो अकाउंट ओपन करने का प्रोसेस हम चालू करते हैं। तो आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने का फिर से आपको नेक्स्ट पर क्लिक करने के लिए कहा जाएगा। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होगा। तो उसके बाद यहाँ पर फिर से कंटिन्यू पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपको एग्री पर क्लिक कर देना होगा। तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर डालना होगा, जिस नंबर से आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। यहाँ पर नंबर डाल देंगे। डालने के बाद कंटिन्यू पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको क्या काम करना होगा, आपको अलाउ पर क्लिक कर देना होगा। तो हम अलाउ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। अगर ऑटोमेटिक यहाँ पर फिलअप हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो आपको मैनुअली यहाँ पर फिलअप करना होगा। तो हम ओटीपी को यहाँ पर फिलअप कर देते हैं। करने के बाद कंटिन्यू पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अगला इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक एम पिन सेट करने के लिए कहा जा रहा है, जो फोर डिजिट का एम पिन होता है। तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं सेट एम पिन पर। तो जैसे हम यहाँ पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्या काम करना होगा, एक एम पिन क्रिएट करना होगा, एक नया एम पिन बनाना होगा। तो हम यहाँ पर एक एम पिन डाल देते हैं। डालने के बाद कंटिन्यू पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर फिर से कंफर्म करने के लिए वही एम पिन आपको यहाँ पर डाल देना होगा। डालने के बाद फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। तो हम यहाँ पर दोबारा एम पिन को डाल दिया। डालने के बाद कंटिन्यू पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम कंटिन्यू पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा प्रोसेसिंग लगा लेने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ इंस्टेंट लाइन ऑफ क्रेडिट यहाँ पर लिखा हुआ, और यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर शो कर रहा है यू फास्ट डिजिटल बैंक. यहाँ पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक किए, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस शो करने लगा। तो यहाँ पर आपको क्या काम करना होगा यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपका जो अकाउंट ओपन होने वाला है, यहाँ पर दो स्टेप पर अकाउंट ओपन होने वाला है। तो यहाँ पर आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाला है तो यहाँ पर शो कर रहा है, जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं। सिर्फ आपको यहाँ पर आधार नंबर और पैन नंबर ही डालना होगा और उसके द्वारा आप अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं।
तो जैसे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस शो करने लगा। तो यहाँ पर आपको पेन नंबर यहाँ पर डालना होगा। जैसे आप यहाँ पर पेन नंबर डालेंगे, डालने के बाद तो कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला इंटरफेस शो करने लगा। तो यहाँ पर आपको इंटर your Aadhaar number, तो यहाँ पर आपको एक आधार नंबर डाल देना होगा, जो आपका आधार कार्ड का आधार कार्ड में जो नंबर होगा वही नंबर आप यहाँ पर डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ पर टिक करेंगे, टिक करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन शो करने लगा और यहाँ पर देख पर ओटीपी यहाँ पर डालने के लिए कहा जा रहा है। जो आप वहाँ पर आधार नंबर डालें उस नंबर पर जो भी आपका मोबाइल नंबर ऐड किया हुआ रहेगा, मतलब लिंक किया हुआ रहेगा, उस नंबर पर आपको एक ओटीपी मिलेगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिलअप कर देना होगा। फिलअप करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। अगर आपका ओटीपी मोबाइल पर नहीं जा रहा तो आपको रिसेंट ओटीपी पर आपको क्लिक करके दोबारा ओटीपी को भेजना होगा। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर पर ओटीपी चला जाएगा। उसके बाद फिर से दोबारा आपको ओटीपी यहाँ पर फिलअप करना होगा। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद जो भी आपका आधार कार्ड में डिटेल्स होगा यहाँ पर सब शो करने लगेगा। आपका नाम शो करेगा, आपका जेंडर शो करेगा, आपका डेट ऑफ बर्थ शो करेगा। उसके बाद यहाँ पर शो करेगा एड ए न्यू एड्रेस। अगर आप नया एड्रेस फिलअप करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके नया एड्रेस यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। अगर आपका आधार कार्ड में जो डिटेल्स दिया हुआ है, एड्रेस दिया हुआ है, उसी एड्रेस में आप रह रहे हैं तो उसी पर टिक रहने देंगे और उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर फिलअप करने के लिए कहा जा रहा है, तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी यहाँ पर डालना होगा। तो आप यहाँ पर एक ईमेल आईडी डाल देंगे। डालने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर मदर नेम डालने के लिए कहा जा रहा है, तो आप अपने यहाँ पर मदर नेम डाल देंगे। डालने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फादर नेम डालने के लिए कहा जा रहा है, तो अपना फादर नेम यहाँ पर डाल देंगे। डालने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन शो करने लगा है। यहाँ पर मैरिटल स्टेटस पर आपको सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है। अगर आपका शादी हो चुका है तो मैरिज पर आपको क्लिक करना होगा। अगर आपका शादी नहीं हुआ तो आपको सिंगल पर क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर पूछा जा रहा है आपका शरीर में किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम है तो आपको यहाँ पर एस करना होगा। अगर आपका प्रॉब्लम नहीं है शरीर में तो यहाँ पर नो पर क्लिक करके सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आ गया प्रोफेशनल डिटेल्स, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन शो करने लगा, तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं हाउस वाइफ लिखा हुआ और यहाँ पर अदर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर जो भी है आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद आ गया अगला स्टेप। यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर एनुअल इनकम यहाँ पर डालने के लिए कहा जा रहा है, तो हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद तो जो भी आपका एनुअल इनकम है यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद यहाँ पर अगला स्टेप आ गया। तो यहाँ पर सेलेक्ट your industry लिखा हुआ है, तो उसके नीचे यहाँ पर देख पा रहे हैं प्लीज़ सिलेक्ट यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक लिस्ट खुल के आ जाएगा। आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना होगा क्या काम करते हैं, कौन सा कैटेगरी में आप काम करते हैं। तो एग्रीकल्चर है तो यहाँ पर एग्रीकल्चर पर क्लिक करेंगे। जो भी यहाँ पर है वो उसको सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप आधार है तो आदर्श पर आप क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना होगा।
उसके बाद यहाँ पर शो करा ऐड नॉमिनी। अगर आप नॉमिनी को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके नॉमिनी को ऐड कर सकते हैं। अगर आप नॉमिनी को ऐड नहीं करना चाहते तो यहाँ पर इसको छोड़ भी सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ ऑप्शनल, तो ऑप्शनल जहाँ पर भी लिखा हुआ रहेगा उसको आप ऐड कर सकते हैं या छोड़ भी सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। यहाँ पर अगला स्टेप खुल के आ गया। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कांग्रेचुलेशन डिटेल्स वेरीफाई। तक हम जितना भी डिटेल्स भरे हैं सब यहाँ पर वेरीफाई कर लिया गया। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन शो करने लगेगा। तो जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं तो यहाँ पर फंड ऐड करने के लिए कहा जा रहा है। अगर आप इसमें पैसा ऐड करना चाहते हैं अकाउंट में तो यहाँ पर पैसा ऐड कर सकते हैं। अगर आप ऐड नहीं करना चाहते तो यहाँ पर इसको छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद आपको क्या काम करना होगा, इसके पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहा आपका अकाउंट जो है कंप्लीट यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया, यहाँ पर अकाउंट ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर देख पा रहा अकाउंट नंबर शो करा। उसके बाद यहाँ पर कंप्लीट वीडियो KYC का ऑप्शन शो करा। अगर आप वीडियो KYC कंप्लीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आप बिना वीडियो KYC कंप्लीट किए अकाउंट को चलाना चाहते हैं तो चला सकते हैं। तो यहाँ पर आपको गो टू डैशबोर्ड पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो जैसे हम गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग ले रहा है। लेने के बाद यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर जो भी होगा यहाँ पर शो करने लगेगा। अगर आपका यहाँ पर अकाउंट नंबर शो नहीं करता है तो आपको क्या काम करना होगा, यहाँ पर रिफ्रेश का ऑप्शन शो कर रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। दो चार बार यहाँ पर आपको टिक करना होगा। टिक करने के बाद आपका अकाउंट नंबर यहाँ पर शो करने लगेगा। अगर आपका यहाँ पर अभी भी शो नहीं कर रहा तो कुछ टाइम आप वेट कीजिए, आपका अकाउंट नंबर यहाँ पर शो करने लगेगा। तो मेरा तो यहाँ पर अकाउंट नंबर अभी तक शो नहीं कर रहा, तो हम थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पर हम देख लेते हैं इसमें क्या क्या और दिया गया। तो हम एटीएम कार्ड को पहले ओपन करके देख लेते हैं, तब तक यहाँ पर रिफ्रेश हो जाएगा, जो भी होगा अकाउंट नंबर बाद में देख लेंगे। पहले हम यहाँ पर डेबिट कार्ड को यहाँ पर ओपन करके देखते हैं, डेबिट कार्ड में यहाँ पर क्या क्या काम करने के लिए कहा जा रहा है। तो जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, लेने के बाद यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे एक ब्लैंक डेबिट कार्ड यहाँ पर शो कर रहा है। यहाँ पर कोई नंबर शो नहीं कर रहा है, ना कोई यहाँ पर नाम शो कर रहा है, ना यहाँ पर कोई सीवीवी नंबर यहाँ पर शो कर रहा है। इसके लिए आपको क्या काम करना है, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर कार्ड में जो भी डिटेल्स होगा यहाँ पर सब शो करने लगेगा। कार्ड नंबर शो करेगा, एक्सपायर डेट मंथ यहाँ पर शो करेगा, आपका नाम भी शो करेगा। इसी तरह आप कार्ड को देख सकते हैं। उसके बाद कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे फाइनली अकाउंट नंबर शो करने लगा है और यहाँ पर बैलेंस भी शो कर रहा है। जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे मेरा जीरो जीरो बैलेंस यहाँ पर शो करा। यहाँ पर हम जो जीरो बैलेंस पर अकाउंट ओपन किए हैं इसलिए यहाँ पर जीरो बैलेंस यहाँ पर शो करा। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे सेंड मनी का ऑप्शन, यहाँ से आप पैसा ट्रांसफर करने का भी काम कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे इस एप्लीकेशन के माध्यम से जितना भी ऑप्शन यहाँ पर शो करा सभी काम इस एप्लीकेशन के माध्यम से कर सकते हैं। तो IndusInd Bank की तरफ से ये जो नया एप्लीकेशन लॉन्च किया गया, इस एप्लीकेशन में बहुत सारा काम दिया गया। अकाउंट को ओपन करने के तुरंत ही बाद जो है आप सारा काम इस एप्लीकेशन के माध्यम से आप कर सकते हैं आसानी से। जैसे ही आप एटीएम कार्ड को एक्टिवेट कर लेते हैं उसके तुरंत ही बाद फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम जैसे एप्लीकेशन को आसानी से यूज कर सकते हैं। तो वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।